नमस्कार, मैं मनीष कुमार सिन्हा, आपका गाइड, मोटिवेटर और मुख्य रूप से एक शिक्षक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, cbse ने वर्ष 2021 और 2022 के लिए दो टर्म में बोर्ड एग्जामिनेशन लेने का निर्णय किया है। टर्म वन जिसका आयोजन नवंबर और दिसंबर में किया जाएगा और टर्म वन और टर्म टू की सिलेबस भी cbse ने जारी कर दी है, जिसके अंतर्गत टर्म वन के सिलेबस के अंतर्गत में हिस्ट्री का जो सिलेबस रखा गया है वो है nationalismineurope. इस चैप्टर का हम टॉपिक वाइज एनालिसिस करते हुए पढ़ेंगे, जिसमें हर एक टॉपिक से किस प्रकार से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया जाएगा वो भी जानेंगे। सबसे पहले वीडियो के माध्यम से टॉपिक को समझा जाएगा और दूसरे वीडियो के माध्यम से उस टॉपिक से जुड़े हुए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम समझने का प्रयास करेंगे। इस चैप्टर की शुरुआत होती है 1848। 1848 frederiecsorrieu, जो कि एक French artist हैं, उन्होंने 1848 में एक painting को पोर्ट्रेट किया जिसे फोर प्रिंट्स में पब्लिश किया गया। frederiecsorrieu ने इस painting को Democratic and Social Republic नाम दिया और इस painting के माध्यम से frederiecsorrieu अपने ड्रीम्स को विजुअलाइज करते हैं। फर्स्ट प्रिंट में frederiecsorrieu अपने painting में दिखाते हैं कि यूरोप और अमेरिका के लोग, अमेरिका और यूरोप के लोग जो हैं एक लंबी कतार क्रिएट, क्रिएट करते हैं, long chain of people, men and women of all ages and social groups marching in a long train. कहने का मतलब है यूरोप और अमेरिका के हर वर्ग के लोग, हर उम्र के लोग, बच्चा, बूढ़ा, जवान, महिला, पुरुष, सभी जो हैं मिलकर एक लंबी कतार तैयार करते हैं और मार्च करते हुए, पैदल यात्रा करते हुए स्टैचू ऑफ लिबर्टी को होमेज पे करते हैं, श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। जैसा कि आप फ्रेंच रेवोल्यूशन में पढ़ चुके हैं कि उस समय के फ्रेंच रेवोल्यूशन जिस समय घट रही थी, उस समय के तत्कालीन आर्टिस्ट ने लिबर्टी को फीमेल फिगर के रूप में पर्सोनिफाइड किया था।
स्टैचू ऑफ लिबर्टी, जिसके एक हाथ में मसाल है और दूसरे हाथ में आपका एक बुक दिखाया गया है। मसाल सिंबलाइज करता है एनलाइटमेंट को लेकर और बुक जो है charter of rights of man है, जिसमें मर्दों को दिए गए अधिकारों की चर्चा की गई है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी, अगर मौलिकता को समझें तो इस स्टैचू के माध्यम से कहा जा रहा है ज्ञान को प्राप्त करके ही अंधकार को दूर किया जा सकता है, अज्ञानता को दूर किया जा सकता है। ज्ञान को प्राप्त करके ही हम अधिकारों को समझ सकते हैं, अन्यथा अधिकारों को हम समझ नहीं पाएंगे और जीवन भर हमारे ऊपर शोषण किया जाएगा। लिबर्टी हमें कभी भी प्राप्त नहीं होगी। इसलिए एनलाइटमेंट की ज़रूरत है, जागृति की ज़रूरत है। In the earth, on the earth in the foreground, shattered remains of absolutist. इस लाइन में Frederick Sorrieu दिखाना चाहते हैं कि ज़मीन पर कुछ बिखरे हुए अवशेष हैं। ये अवशेष एब्सोल्यूटिस्ट के बिखरे हुए अवशेष हैं। अर्थात ये है कि 1848 तक पूरे यूरोप में एब्सोल्यूटिज्म के खिलाफ क्रांति लाई जाती है और उस क्रांति का ही परिणाम है कि एब्सोल्यूटिस्ट को अबॉलिश किया जाता है, उसकी सत्ता को उखाड़ फेंकी जाती है और इस क्रम में ही ये रिमेन्स, ये अवशेष जो हैं ज़मीन पर बिखरे हुए हैं। यहाँ पर जो टर्म यूज़ किया गया है एब्सोल्यूटिस्ट, आपके बुक में एब्सोल्यूटिज्म के डेफिनेशन को दो अर्थों में समझाया गया है, एक पॉलिटिकल साइंस के आधार पर और दूसरा हिस्ट्री के आधार पर। आपका बुक लिखता है एब्सोल्यूटिज्म के लिए, a government or a system of rule that has no restraints on the power exercised. कहने का मतलब है कि एब्सोल्यूटिज्म एक प्रकार का फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या rule of system of rule है जिसमें सरकार पर किसी भी प्रकार का कोई अंकुश नहीं लगाया जा सकता। लेकिन अगर हिस्ट्री में इस टर्म को हम समझें तो कहा जाता है the term refers to a form of monarchical government that was centralized, militarized and repressive. तो हिस्ट्री के टर्म में एब्सोल्यूटिज्म को जो समझाया गया है वो कहा जा रहा है कि ये एक प्रकार का मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का रूप है जिसमें मोनार्क के पास सेंट्रलाइज्ड पावर होता है, मोनार्क मिलिटराइज्ड होता है, सैनिक रखता है, साथ साथ रिप्रेसिव भी होता है। मतलब समझ लीजिए कि मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में सत्ता केंद्रीयकृत है, मतलब सारी सत्ता मोनार्क के हाथों में है और अपनी पावर को दर्शाने के लिए वो सेना भी रखता है और जब कभी भी उसके खिलाफ किसी प्रकार का काम किया जाता है तो मोनार्क अपनी सेना के माध्यम से विरोध करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करता है। इसी टर्म में frederiecsorrieu एक और विजन को सामने रखते हैं। वो विजन है यूटोपियन विजन। यूटोपियन विजन है क्या? लिटरली आप समझ लीजिए हिंदी में कि ये राम राज से तुलना किया जा रहा है। एक ऐसी समाज की कल्पना की जा रही है जिसमें रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी सेक्स का हो, अमीर हो, गरीब हो, सभी खुश हैं, किसी को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है। ये वास्तविकता में ऐसे समाज एग्जिस्ट नहीं करता। एक आइडियल समाज है जो कि अवधारणाओं के ऊपर आधारित होती है, केंद्रित होती है। वास्तविकता में ऐसे समाज की हम कल्पना नहीं करते हैं, परंतु frederiecsorrieu एक आइडियल सोसाइटी के एक्सप्लेनेशन के विजन को यहाँ पर दर्शाते हैं। यूटोपियन का जो डेफिनेशन है, जो आपके बुक में लिखा है, वो देखिए, a vision of society that is so ideal that it is unlikely to actually exist. मतलब ऐसी आदर्श समाज जो वास्तविकता में नहीं पाई जा सकती। मतलब ऐसा समाज जिसमें हर एक व्यक्ति खुश हो, किसी को कोई परेशानी नहीं हो, ऐसी समाज की कल्पना आप सिर्फ कल्पना ही कर सकते हैं, वास्तविकता से इसका कोई संबंध नहीं होता है। एक आदर्श समाज है जो कि सिर्फ कल्पनाओं में ही बुनी जा सकती है, वास्तविकता में ऐसी समाज की कल्पना नहीं की जा सकती है। जिस समय frederiecsorrieu ने इस पिक्चर को पोर्ट्रेट किया था, उस समय तक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपनी आज़ादी को प्राप्त कर रखा था। जैसे कि फर्स्ट प्रिंट में मैंने आपको बताया कि men of America and people of America and Europe, men and women of all ages and social groups marching in a long train. तो इस जो मार्च थी, इस प्रोसेशन को लीड किया जा रहा था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के द्वारा, और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पीछे स्विट्जरलैंड। ये दोनों कंट्री जो है 1848 तक एक इंडिपेंडेंट Nation बनने में कामयाब हो चुके थे। स्विट्जरलैंड के पीछे फ्रांस, जिसे उसके रिवोल्यूशनरी ट्राई कलर के द्वारा आइडेंटिफाइड किया जा रहा था।
रिवोल्यूशनरी ट्राई कलर फ्रांस की एक होप थी, जिसकी रिवोल्यूशनरी ट्राई कलर उसकी होप थी जिसके माध्यम से वो फ्रांस में क्रांति ला रहा था, बदलाव के लिए क्रांति ला रहा था। लेकिन 1848 तक फ्रांस एक नेशन स्टेट का दर्जा प्राप्त नहीं किया था। ऐसा ही कुछ हाल जर्मनी के साथ भी था। फर्मनी, फ्रांस के पीछे जर्मनी स्टैंड कर रहा था और जर्मनी अपने black red gold try colour से आइडेंटिफाई किया जा रहा था। ये जो फ्लैग थी उसकी वो लिबरल होप थी और इस समय तक जर्मनी जो है कई प्रोविंसेस में, कई सारे प्रिंसिपलिटीज़ में बटे हुए थे, परंतु एक होप था, एक उम्मीद था कि आने वाले समय में जर्मनी को एक united Nation के रूप में रिकॉग्नाइज्ड किया जाएगा और उसी होप को दर्शाने के लिए जर्मनी ने black red and gold gold colour का ट्राई कलर अडॉप्ट किया था। जर्मनी जर्मनी के पीछे और भी कई सारे देश उस मार्च, उस प्रोसेसन में हिस्सा लिए थे। जर्मनी के पीछे people of Austria, kingdom of Two Sicily, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary and Russia, ये सभी अपने ट्राई कलर और कॉस्ट्यूम से आइडेंटिफाइड, पहचाने जा रहे थे। फ्रॉम द हेवंस, अब जो तस्वीर दिखाई जा रही है वो हेवंस की दिखाई जा रही है। हेवंस में यहाँ दर्शाया गया है कि हेवंस में सेंट, क्राइस्ट और एंजल्स को भी दिखाया गया है और ये पृथ्वी पर होने वाले सारी घटनाओं को स्वर्ग से देख रहे हैं। ये जो पिक्चर है हेवंस का वो फ्रेटर्निटी को सिंबलाइज करता है, दुनिया में भाईचारा को बढ़ाने के लिए सिंबलाइज करता है, पर्सोनिफाई करता है। अगर हम नाइनटीन सेंचुरी की बात करें तो नाइनटीन सेंचुरी के अंतर्गत में जो बात नेशनलिज्म की की जाती है, नेशनलिज्म के माध्यम से यूरोप में स्वीपिंग चेंज, एक भारी बदलाव, राजनीतिक और इकोनॉमिकल दोनों अर्थों में बदलाव लाने की प्रक्रिया को ही राष्ट्रता, नेशनलिज्म कहा गया है। आपके बुक में लिखता है, During the 19th century, nationalism emerged as a force which brought about sweeping changes in the political and mental world of Europe. मतलब कि राष्ट्रता के माध्यम से यूरोप का जो राजनीतिक दुनिया है उसमें बदलाव लाने के लिए, उसे बदलने के लिए, मानस की मानसिकता और उसकी राजनीतिकता दोनों को बदलने के लिए ही राष्ट्रीयता का उदय हुआ है। The end result of these changes was the emergence of nation state in place of multinational dynastic empire of Europe. और जब इस प्रकार की बदलाव लाई जाएगी तो मल्टी डायनेस्टिक जो रूल है उसके जगह पर united Nation का कंसेप्ट अपनाया जाएगा, जहां पे एक यूनाइटेड राष्ट्र, एक Nation का उदय होगा। मल्टी डायनेस्टिक का मतलब आप जानते हैं कि एक छोटा एक राज्य के अंतर्गत में कई सारे डायनेस्टिक रूलर्स हैं जो एक छोटी-छोटी टेरिटरीज में अपने आप को कन्फाइंड कर रखे हैं। इसी को बदलना है और इसकी जो बदलाव होगी वो राष्ट्रता नेशनलिज्म के कंसेप्ट के अनुसार होगा और यहीं से Nation की कंसेप्ट जो है उभर कर सामने आती है। तो यहाँ पर यह क्लियर है कि राष्ट्रता के माध्यम से यूरोप में Nation के कंसेप्ट पर जोर दिया गया है, Nation के फॉर्मेशन पर जोर दिया गया है। अगले पार्ट में हम the French Revolution and the idea of nation का जिक्र करेंगे, को एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन उस वीडियो के पहले अब तक जो हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा है उससे रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी करेंगे जो कि इस टॉपिक के अंतर्गत में आपसे पूछे जा सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।